हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel target Adda study में। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग सामान्य अध्ययन के लिए एक पाँच हज़ार प्रश्नों का सीरीज स्टार्ट किए हुए हैं, जिसका आज प्रैक्टिस सेट दूसरा हम लोग लगाएंगे, ठीक है। पहला प्रैक्टिस सेट जिन्होंने नहीं देखा है वो जाके प्लेलिस्ट में देख लें, ठीक है। और ये सेशन जो है आपके सभी एग्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, विशेषकर uttar Pradesh lekhpal, एसआई और एसएससी एग्जाम और साथ ही साथ रेलवे एग्जाम, यानी कि जो भी एग्जाम है, जो वनडे एग्जाम है जिसमें जीके आती है, वो सारे एग्जाम के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होगा, क्योंकि ये वही क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। तो आप चैनल से जुड़ जाइए और पहला वाला सेशन जरूर देख लीजिए, ठीक है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम इस लेक्चर की जो पीडीएफ है आपको वहीं पे दे देते हैं, ठीक है। आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं, Target Adda Study नाम से फेसबुक पेज है हमारा, ठीक है। देखिए चलिए शुरू करते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, बारह क्वेश्चन तक हम लोग पहले डील कर चुके हैं पहले वाले सेशन में, ठीक है। अब तेरहवें क्वेश्चन से हम लोग आगे बढ़ेंगे और ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि देखिए हम लोग कम यानी कि पंद्रह क्वेश्चन लेते हैं, लेकिन पंद्रह क्वेश्चन की मदद से हम लोग चालीस से पचास क्वेश्चन बना देते हैं और वो जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और वो पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से और अंत तक वीडियो को देखिएगा। देखिए तेरहवां क्वेश्चन क्या है, महात्मा गांधी की शिष्या, यहाँ शिष्य नहीं होगा शिष्या होगा, ठीक है। महात्मा गांधी की शिष्या मीराबेन का मूल नाम क्या था, ठीक है। Option A Catherine Mary Hillman, option B middle middle Madeline Slade, option C Catherine Slade, option D Madeline Hillman, ठीक है। तो महात्मा गांधी की जो शिष्या थी मी, मीराबेन, उनका वास्तविक नाम क्या था? उनका वास्तविक नाम था मैडलिन स्लेड, ठीक है। महात्मा गांधी की जो शिष्या थी उनका जो वास्तविक नाम था मैडलिन स्लेड था, ठीक है। और इनकी जो उपलब्धि थी, इन्होंने ही क्या क्या किया था, सर्वप्रथम पहाड़ियों द्वारा, ठीक है, पहाड़ियों द्वारा गांधी जी का एक कार्यक्रम था सर्वोदय, ठीक है, जिसकी शुरुआत गांधी जी ने की थी। तो इन्होंने ही पहाड़ियों के जो लोग थे उनको ही सर्वोदय के द्वारा शिक्षित किया था, ठीक है, प्रशिक्षित किया था, ठीक है। चौदहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मार्टिन लूथर किंग कौन थे तथा इन्हें नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो इसके लिए देखिए option A, option B, option C, option D आपके पास है, ठीक है। आप सही जवाब दे सकते हैं कमेंट में, ठीक है। तो चलिए हम बताते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा मार्टिन लूथर किंग जो है ये आपके एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा एक जन अधिकार सक्रियतावादी कार्यकर्ता थे, ठीक है। और इन्होंने ही क्या नाम है अफ्रीका में, क्या नाम है, अफ्रीकन और अमेरिकी, अफ्रीकन अफ्रीकन और अमेरिकी लोगों में अश्वेत लोगों को अधिकार दिलाया था, ठीक है, अधिकारों के लिए आंदोलन चलाया था। जैसे कि अमेरिका में क्या होता था कि वहाँ पे अश्वेत और अश्वेत नाम का जो प्रथा था उसी के लिए ये आंदोलन चलाए थे, ठीक है, मार्टिन लूथर किंग ने। और इनको शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। किसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? शांति के लिए इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। और कब मिला था इनको नोबेल पुरस्कार? ये आपको मिला था उन्नीस सौ चौंसठ में इनको शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। मार्टिन लूथर किंग कौन थे? एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, ठीक है। और इन्होंने ही श्वेत अश्वेत के खिलाफ आंदोलन चलाया था, ठीक है, जिसमें अश्वेतों के साथ भेदभाव किया जाता था। और इन्हें शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। कब मिला था? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, ठीक, ठीक है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, शेख निजामुद्दीन औलिया का दरगाह कहाँ स्थित है? ठीक है, तो देखिए इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आपको बता दूं, शेख निजामुद्दीन औलिया जो है ये आपके चिश्ती घराने के चौथे संत थे, ठीक है। शेख निजामुद्दीन औलिया जो है ये चिश्ती घराने के चौथे संत थे, ठीक है। और एक क्वेश्चन पूछा गया इससे कि कौन से संत थे जिन्होंने दिल्ली में सात सुल्तानों का शासन देखा था? तो ये शेख निजामुद्दीन औलिया ही थे जिन्होंने दिल्ली में सात सुल्तानों का सात सुल्तानों का शासन देखा था, ठीक है। और इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? शेख निजामुद्दीन औलिया का जो दरगाह है वो कहाँ पर स्थित है आपका? ये आपका है दिल्ली में, ठीक है। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सोलहवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान में संशोधन प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है, ठीक है। देखिए आपको पता होगा कि संविधान में कुछ भी जोड़ा जाए या फिर कुछ भी हटाया जाए या फिर उसमें कुछ किसी आर्टिकल में संशोधन किया जाए तो वो किस आर्टिकल के अंतर्गत वो संशोधन की प्रक्रिया उसमें की जाती है। तो इसके लिए आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत ही संविधान में कोई संशोधन किया जा सकता है। और संशोधन की प्रक्रिया कब होती है? दोनों सदनों की मंजूरी और राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद, ठीक है। सत्रहवां क्वेश्चन है, भारत द्वारा अंटार्कटिका में स्थापित किया जाने वाला नया अनुसंधान केंद्र कौन सा है? ठीक है, अब आपके पास देखिए ऑप्शन है दक्षिण गंगोत्री, भारती, दक्षिणान, मैत्री। तो देखिए सबसे पहला जो सबसे पुराना जो आपका सबसे पुराना जो आपका ये भारतीय अनुसंधान केंद्र था जो आपके अंटार्कटिका में स्थापित किया गया था, ये कौन सा था? ये आपका मैत्री था, ठीक है। मैत्री जो था आपका, मैत्री जो था उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद आपका दक्षिण गंगोत्री जो है आपका उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है, सॉरी, ये जो आपका मैत्री है ये आपका उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है दक्षिण गंगोत्री जो तिरासी में स्थापित किया गया था, और जो सबसे नवीनतम है वो है भारती, ठीक है। भारती जो है ये कब स्थापित किया गया था? भारती जो है दो हज़ार बारह में स्थापित किया गया था। और इस प्रश्न का आपका आंसर क्या हो जाएगा? यही आपका, ठीक है, भारती हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। मैत्री जो है आपका उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापित किया गया था, दक्षिण गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अठारहवां, आनुवांशिकता की हमारे शरीर में इकाई को क्या कहते हैं? आनुवांशिकता को, आनुवांशिकता की हमारे शरीर में इकाई को क्या कहते हैं? इसका आंसर आप बताइए। ऑप्शन ए गुणसूत्र, option B DNA, option C gene और ऑप्शन डी जो है आपका न्यूक्लियस, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग बताइए कमेंट करके क्या होगा इसका आंसर, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर बताते हैं हम, ठीक है। ऑप्शन सी जो है यानी कि जो आपका क्या कहते हैं जीन, ठीक है, ऑप्शन सी जो है इसी को ही आनुवांशिकता की हमारे शरीर में इकाई कहते हैं, जीन, ठीक है। जीन को ही हमारे शरीर में क्या नाम है, इकाई कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत में कृषि घटनाएं, ये घटनाएं नहीं होगा, यहाँ कृषिगत आय होगा, ठीक है, कृषिगत आय ये होगा आपका कृषिगत आय। कृषिगत आय पर कर लगाने का अधिकार निहित होता है, ये आपके किसके पास होता है? देखिए भारत में कृषिगत पर कर लगाने का अधिकार जो होता है वो किसके पास होता है? राज्य सरकार के पास, केंद्र सरकार के पास, या फिर दोनों के पास, या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? देखिए ये आपका जो है ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा कि जो राज्य सरकार होती है कृषिगत आय पर कर लगाने का अधिकार उन्हीं के पास होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका?
आपका जो राज्य सरकार हो जाएगा, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन आपका, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सतीश धवन अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ठीक है, option A Visakhapatnam, option B Goa, option C Sriharikota और ऑप्शन डी चेन्नई, ठीक है। तो इसका आंसर जो है क्या हो जाएगा आपका, इसका आंसर जो आपका हो जाएगा ये आपका हो जाएगा सतीश धवन अनुसंधान केंद्र जो है आपका कहाँ पे है, श्रीहरिकोटा में। कई बार ये क्वेश्चन आया है, कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि इसकी जो है स्थापना जो है ये कब हुआ था, तो इसकी जो स्थापना हुई थी आपकी 2005 में किया गया था। और ये कई सारे यहाँ पे जो प्रक्षेपण द्वीप है, इसी के श्रीहरिकोटा क्या है, एक प्रक्षेपण द्वीप है जहाँ से आपके कई सारे लॉन्चिंग की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आते हैं इक्कीसवां, आपके ने कई बार ये क्वेश्चन देखा होगा एग्जाम में, इंटरनेट एड्रेस यानी कि इंटरनेट एड्रेस में एच टी टी पी का पूर्ण अर्थ होता है। तो दोस्तों ऑप्शन इसका जो आपने कई बार क्वेश्चन इसको देखा होगा, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल यानी कि ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाईसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। ताप का सबसे उच्चतम चालक होता है, ताप का यानी कि हीट का सबसे उच्चतम चालक होता है लोहा, एल्युमिनियम, तांबा, चांदी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी, सबसे उच्चतम चालक जो होता है चांदी। आपने देखा भी होगा कि मैक्सिमम जो वायर होते हैं आपके चांदी के ही होते हैं, ठीक है। तो जो ताप का सबसे उच्चतम चालक होता है वो आपका क्या होता है, चांदी होता है, ठीक है। क्यों होता है, क्योंकि इसमें जो है उष्मा का जो चलन होता है वो सबसे तेज होता है और सबसे जल्दी होता है, ठीक है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं, इंद्रधनुष। इंद्रधनुष में सीमांत रंग होते हैं। अब देखिए कई बार इससे पूछ लिया जाता है विबग्योर क्या होता है, V I B G Y O R, ठीक है। सात रंग होते हैं, दो, दो चार, दो छः और एक सात, ठीक है। अब ये पूछा है, देखिए अब इसका आंसर भी यहीं से मिलता है, ठीक है, हमने आपको बता दिया था। इंद्रधनुष में सीमांत रंग होते हैं, तो इसके लिए आपको याद रखना होना चाहिए विबग्योर, ठीक है, V I B G Y O R, ठीक है। तो सीमांत रंग पूछा है तो सीमांत रंग क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका वी यानी कि वायलेट यानी कि बैगनी, आर हो गया आपका रेड, ठीक है। तो क्या होगा इसका आंसर, ए हो जाएगा आपका बैगनी तथा लाल, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन है चौबीसवां, तीन दिसंबर को मनाया जाता है क्या? ठीक है, तीन दिसंबर को आपका विश्व विकलांगता दिवस या फिर न्यायिक सेवा दिवस, मानवाधिकार दिवस या फिर विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। तो इनमें से क्या आंसर होगा आपका, कमेंट करके बताइए। Option A, option B, option C और ऑप्शन डी। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा, मानवाधिकार दिवस जो होता है, मानवाधिकार दिवस जो है दस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। मानवाधिकार दिवस जो है दस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है, मानवाधिकार दस दिसंबर को मनाया जाता है। विश्व एड्स दिवस जो है एक दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। और जो आपका ये इसका आंसर होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा जो तीन दिसंबर को क्या मनाया जाता है, तो तीन दिसंबर का होगा विश्व विकलांगता दिवस, ठीक है। विश्व विकलांगता दिवस कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। दस दिसंबर को मानवाधिकार कई बार क्वेश्चन पूछा है और विश्व एड्स दिवस से भी कई बार क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। चलिए पच्चीसवां क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है ये इस सेशन का, ठीक है। भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी? भोपाल गैस त्रासदी में कौन सी गैस लीक हुई थी? Option A carbon monoxide, option B methyl isocyanate, option C ethyl cyanide और ऑप्शन डी जो है फिनाइल आइसोसाइनेट। तो इसका सही आंसर होगा आपका दोस्तों ऑप्शन बी मिथाइल आइसोसाइनेट, जो काफ़ी बहुत ही भयानक ये गैस त्रासदी हुई थी जिसमें कई हज़ार लोग मारे गए थे, ठीक है। तो और ये दरअसल होता क्या है, जो मिथाइल आइसोसाइनेट होता है ये कीटनाशक बनाने वाली जो यूनिट थी वहाँ से इस गैस का रिसाव हुआ था, ठीक है। एक कारखाना था जहाँ पे कीटनाशक दवाएं बनती थी, वहाँ से ये गैस का रिसाव हुआ था जिसमें कई सारे लोग मारे गए थे, ठीक है दोस्तों। और ये काफ़ी भयावह स्थिति थी इस गैस त्रासदी में, ठीक है। तो इस लेक्चर में इतना ही, ठीक है। और वीडियो आपको पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। देखिए आप घर बैठे हैं, लॉकडाउन में इस समय का उपयोग कर सकते हैं और ये क्वेश्चन वो है जो हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। कोई भी एग्जाम हो, लेखपाल हो, एसआई हो, आपका एसएससी का कोई एग्जाम हो या फिर रेलवे का कोई एग्जाम हो, ये वही क्वेश्चन है जो बार बार आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं, ठीक है। आप इसकी पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है, आप वहाँ से जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you, धन्यवाद, ठीक है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करिएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you, धन्यवाद।